मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप पुराने कपड़ों से या purani legging से सुंदर सा door mat बना सकते हैं। आप सर्दियों में बैठने के लिए इस तरीके से आसन भी बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली हैं दोस्तों दो लेगिंग्स पुरानी, और इस तरीके से इसका जो है सबसे पहले बेल्ट मैं कट कर लूँगी और इस बेल्ट का यूज़ भी हम कर सकते हैं। अगर आपका इसका इलास्टिक ख़राब नहीं है तो आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो बड़ी बहुत ही अच्छे से। तो देखिए इसको साइड में से कट कर लेते हैं, दोनों ही तरफ से इसको कट कर लेंगे इस तरीके से देखिए। और एक एक इंच का इसमें निशान लगा लेंगे। जितना भी हमारा बैठ रहा है उतने पूरे में एक एक इंच निशान लगा के और इस तरीके से इसकी स्ट्रिप्स काट लेंगे लंबी एक एक इंच की। अभी तक दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी तरह की जेंट्स लेडीज़ सिलाई सीखने के लिए और डिज़ाइंस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरीके से दो दो इंच के पीसेस काट लेंगे। ये देखिए सारे इसी तरीके से काट लेने हैं और बीच में से अब एक पीस और करना है इनका। तो ये जो एक एक इंच की हमने स्ट्रिप्स काटी थी उनको आधा कर लेंगे इस तरीके से। देखिए ये सारी मेरी कट चुकी है। इसी तरीके से ब्लैक लेगिंग एक मैंने ली है तो उसकी भी मैं इसी तरीके से कट कर लूँगी। और इसमें नीचे कपड़ा लगाने के लिए मैंने लिया है ये पिलो कवर पुराना, और इसकी लंबाई है 21 इंच और चौड़ाई है इसकी 15 इंच। इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करके और थोड़ा सा गोलाई में शेप दे देंगे इस तरीके से देखिए, और इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए अब हमें इसको एक तरफ से सिल लेना है। और इस तरीके से इसको पलट लेंगे, पलट के इसको सीधा कर लेंगे और जो हिस्सा हमने छोड़ा था उस पर भी सिलाई लगा लेंगे।
अब इस पे हम निशान लगा लेंगे। वैसे तो निशान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जब आप शुरू करते हो स्ट्रिप्स लगाना तो खुद ब खुद पता चल जाता है गैप, लेकिन अगर आप निशान लगाना चाहें तो देखिए इस तरीके से लगा सकते हैं। ये मैंने पौन पौन इंच पे निशान लगा लिए हैं आधे हिस्से में, और इस तरीके से आधे हिस्से को फोल्ड करके और इस तरीके से हल्का हल्का सा इसको आ, इस तरीके से कर लेंगे। देखिए तो ये हमारे दूसरी तरफ भी निशान आ जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इनको डार्क कर लें चौक से। देखिए बहुत ही आसानी से ये हमारे निशान इस तरीके से लग जाते हैं। ये देखिए मैंने दोनों ही लेगिंग्स के पीस कर लिए हैं छोटे-छोटे इस तरीके से। अब सबसे पहले इसमें ब्लैक लेगिंग के पीस में लगा रही हूँ इस तरीके से। देखिए इस तरीके से देखिए इसमें बीच में सिलाई करनी है। इस तरीके से रखते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। बहुत ही जल्दी से आसानी से आपका ये door mat बन जाएगा। ये देखिए इसी तरीके से ये मैंने स्ट्रिप्स लगाती लगाते चले जाएंगे। इसी तरीके से हमें लगा लेना है पूरे में स्ट्रिप्स, जितनी भी आप लगाना चाहें, जितनी भी लेयर इसमें। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके भी आप लगा सकते हैं। और इसमें एक तरफ हल्का सा एक के ऊपर एक आना चाहिए, इस तरीके से लगाना है। इस तरीके से आप ये देखिए ब्लैक स्ट्रिप्स की मैंने पांच लेयर लगा ली हैं। अब इसमें ब्राउन स्ट्रिप्स लगाएंगे इस तरीके से। इनको मैंने अलग-अलग कर लिया है और इस तरीके से देखिए ये इसको फोल्ड करके मैं लगा रही हूँ। तो एक ये भी ट्रिक है दोस्तों, इस तरीके से भी आप पूरा ही बना सकते हैं। दोनों ही तरीके मैंने बता दिए हैं। अब आप अपने इच्छा अनुसार इसको किसी भी तरीके से बना सकते हैं, जिस भी तरीके से आप बनाएंगे सुंदर ही बनेगा। देखिए इस तरीके से सारे ही लगा लेने हैं। ये देखिए सारे ही मैंने फोल्ड करके लगाए हैं इसमें ब्राउन वाले।
इस तरीके से फोल्ड करके और एक तरफ एक सूत छोड़ के और लगा लें। और इसकी मैंने ये देखिए सात लेयर मैंने ब्राउन वाले की लगाई है और अब फिर से मैं ब्लैक वाला लगा रही हूँ। तो ये देखिए इसमें सीधा सीधा ही रख के और एक तरफ से कम हिस्से पे इस तरीके से सिलाई करनी है, एक तरफ ज़्यादा छोड़ना है और एक तरफ कम छोड़ना है। ये देखिए दो लेयर मैंने और ब्लैक वाले की लगा ली है और अब फिर से ब्राउन वाले से इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए सुंदर सा हमारा ये door mat बन के तैयार हो चुका है दोस्तों। बीच में मैंने इसमें आधा इंच की ब्लैक पट्टी लगा दी है। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं और सभी तरह के जेंट्स और लेडीज़ सिलाई के ट्रिक्स और डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल।